हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे और आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आर्टिकल इंडेक्सिंग इस्यू के बारे में तो मैंने देखा है आज के टाइम पर बहुत से ऐसे ब्लॉगर है जो न्यूबी ब् आपको ट्राफिक भी नहीं मिलेगा तो क्या सॉलीशन है क्या चीज़ें हमें अप्लाइ करनी चाहिए अपनी वेबसाइट पे कि हमारे आर्टिकल जो है वह जल्दी सो जल्दी इंडेक्स हो तो उन सभी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे और मेरे कुछ चाहते हो कि मैं आप लोगों के लिए डेली बना करके लेकिया हूँ जिससे आपको हेल्प हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो और चैनल से जोड़ जाओ ठीक है तो बात कर लेते हैं अगर हम आर्टिकल इंडेक्सिंग के इश्यू की ठीक है तो अभी के टाइम इंडेक्सिंग का इश्यू हमेशा आपको देखने को मिलेगा अगर मैं अपनी सब चीज़ों को ध्यान में रखना है और आपको डिटेलिंग में बताऊंगा कि क्या क्या चीजि़ आपको अप्लाई करनी है जिससे आपको हेल्प हो सके वैसे तो मैंने चैनल पर काफी पुरान ही है ठीक है तो कि अभी जो गूगल के इतने अपडेट आ रहे हैं तो कुछ चीज़े चेंज हो गई है जिनको आपको यूज करना चाहिए ठीक है तो आए देखते हैं कौन-कौन से मेरे मैं जिनको मैं यूज करता हूँ यहां पर आप देख सकते हो मैंने टोटल छे पॉइंट्स लिख रखे हैं और इन पॉइंट्स को अगर आप यूज करते हो न तो मेरा मतलब यह समझ लो यह प्रूवन मैंट है मेरे लिए क्योंकि यह मेरे लिए काम करते हैं और लिटरली बता रहा हूँ इन में से अगर आप 6 के 6 शोड़ो आप इन में से अगर 3-4 पे सही हो जाएगी तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फर्स्ट पॉइंट की तो फर्स्ट पॉइंट है डेली पॉब्लिशिंग अब जैसे कि अगर मैं अपने ब्लॉग का एक्जामपल लूँ ठीक है तो वैसे तो यह मेरी वेबसाइट थी अब इस पर मैं काम नहीं करता हू ठीक है मैंने अएपल के परपर से बनाई थी तो अभी मैंने इसको छोड़ रखा है लेकिन अगर आप लोग को बैक लिजंग चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकता हूं इसका इतना खास है नहीं लेकिन कुछ कीवड इसके रैंग करते हैं ठीक है तो देखो आपिकल और यह सबसे बड़ा रीजन है आपके आर्टिकल का इंडेक्स ना होने का ठीक है आप अगर कोई काम कर रहे हो तो जब आप डेली वह काम करोगे कभी तो पता चलेगा लोगों को ना ठीक है तो ऐसे ही वेबसाइट है जो गूगल का बॉट है वो हमारी वेबसाइट पर डेल आपको मैं पोल के दिखाता हूं यह आप अब जैसे कि आपको मैं सर्च कंसोल इसी वेबसाइट का सर्च कंसोल दिखा देता हूं तो आठ घंटे पहले अपडेट हुआ है अभी इसमें थोड़ा बहुत चल ला है जिस वजह से यह मॉर्निंग में अपडेट होता है दर उस गूगल का बहुत हमेशा क्रॉल करता है तो उस क्रॉलर को कैसे आप बताओगे कि आप काम कर रहे हो जब आप अपने आर्टिकल को डेली पब्लिश करोगे तभी तो बताओगे ना गूगल का बहुत आया उसने देखा कि आपने कुछ नया नहीं किया अपने वेबसाइट जा कर घृट जाएगा कुछ नहीं मिला दुबारा आ यगा तब भी कुछ नहीं मिला दिवराएगा तब भी कुछ नहीं कि बैट जाएगा और उसके बाद दुबारा नहीं आएगा आपको फिर पहुत से अलग मैठेट करने होंगे इंडेक्सिंग के लिए काफी सारे मतलब डारेक्ट इंडेक्सिंग करोगे जा करके ठीक है सम्मिट करोगे अपना URL वहाँ पर तब जा करके होगा ठीक है तो वह बहुत बिगार चीज है ठीक है मेरे नजर में तो आप लोग अपने content की जो publishing strategy है ना उसे change करो आप दिन decide कर लो कि आपको कब कब content publish करना है अगर आप week में तीन content publish करते हो तो दिन fix कर लो Monday Tuesday gap Wednesday Thursday gap फिफ Friday ऐसे करके decide कर लो ओके इसके बाद आपका crawler set हो जाएगा और आपकी indexing जल्ली जल्ली होने लगेगी यह है हमारा पहला method जिसको मैंने describe कर दिया अब हम बात कर लेते हैं दूसरे method की जो की है content optimizer ठीक है इसमें क्या है जैसे हमने कोई article लिखा अब हमको पता है कि आज के time पे indexing इतना असान नहीं है और ranking तो उससे ज्यादा मुस्किल काम है तो उसके इसमें अगर हम अपने आर्टिकल को जल्ली से इंडेक्स कराना चाहते हैं और जल्ली से उन keywords पर rank कराना चाहते हैं जिन पर हम target कर रहे हैं तो हमें अपने आर्टिकल को optimize करना होगा ठीक है जो आपके पुराने देदेगा कि कौन-कौन से URL पर traffic आ रहा है मतलब किन पर impression गया है किन पर click आया है उन URL को आप update करो उनमें देखो कि और क्या content हम add कर सकते कौन से नया keyword है जिनको आप add कर सकते इससे आपका ट्राफिक भी इंक्रीज होगा और आपकी रैंकिंग भी इंक्रीज होगी और साथी साथ आपकी जो indexing issue है वो भी solve हो जाएगी क्योंकि आप कुछ नया दोगे अपने आर्टिकल में ठीक है तो गूगल का बहुत आएगा उसे चीज को अपने माइंड में रखेगा और उसके बार वो continuously क्रॉल करना चालू करेगा डेली क्रॉल करता रहेगा तो यह चीज आप स्ट्राटिजी बना लो कि जिस दिन आप कॉंटेंट नहीं पब्रिश कर रहे हो उस दिन आप अपने आर्टिकल को अपडेट जरूर करो ठी तीसरा जो हमारा मैठेट है वो है इंस्टेंट इंडेक्सिंग अभी के टाइम में गूगल के पी आई आ चुका है बहुत लोग गूगल के पी आई यूज करते हैं जब आपकी वेबसाइट पे आप 20-30 कॉंटेंट पब्लिश करते हो उसके बार भी इंडेक्सिंग इसू वार करते हैं तो उसके इसमें आप इंस्टेंट इंडेक्सिंग यूजius कर सकते हो गूगल के यूज करके ठीक है Sixade करit तो उसमें मतलब instant indexing का आपको option मिलता है वो enable करके आप अपने URL को index करा सकते हो ठीक है जिससे आपका article 24 hours में index हो जाएगा और वहाँ पर index होने के बाद उस article जब वो आपका article index हो जाएगा उसे आप daily update करते रहो और देन उसमें जो हमारे चौथा method है इंटर लिंकिंग ठीक है तो आप अपने मतलब indexing आले आर्टिकल में जो भी आर्टिकल इंडेक्स हो चुके है उसमें जो भी relevant आर्टिकल आपकी website मिल ले है ठीक है उनका URL आप उसमें जा करके paste करो ठीक है और जो गूगल का बॉट है वो आपके indexing आर्टिकल के तुरू आप इंस्टेंट इंडेक्सिंग करो अगर आपके indexing बिलकुली नहीं हो रही है एक महिने से indexing नहीं हो रही है ठीक है न्यू वेबसाइट पर इस देखा जाता है जब फ्रेश डोमेन होता है तो उसमें यह चीज देखने को मिल जाती है ठीक है तो उसके इसमें आप यही कर सकत इसके अलाबा जो हमारी पांच भी चीज है वह है सोसल सिगनल सोसल सिगनल के थ्रू भी आपको बॉट करता है ठीक है यहां से आप ट्राफिक भी ले सकते हो और इसी के साथ साथ आप अच्छा इंडेक्सिंग इस्यू जो आपका है ना साइट का वह भी साही कर सकते हो ठीक अगर नहीं देखी है तो मैं आपको बता दूँ ठीक है आप मिने चैनल पर जाओगे यहां पर देखो मैंने सोसल ट्राफिक के रिलेटेड वीडियो बना रखी है ठीक है आप जाओ ठीक है इसली जा करके यह जो इंक्रीज वेबसाइट ट्राफिक है इसे यूज कर सकते हो यह वाला जो पहला वीडियो मैंने बहुत दिन बात जो अफ्लोड किया था ठीक है इंक्रीज वेबसाइट ट्राफिक विस सोचल मीडिया इसे आप देखो यहां पर मैंने डीपली बता रखा है कि कैसे आप सोचल मीडिया से ट्राफिक ला सकते हो और इसी मैटट को यूज indexing issue भी सुदर जाएगी आपके अर्टिकल इंडेक्स होने लगेंगे Google के और करेगा सोचल मीडिया के सारे अब एस सब क्रॉल करेंगे तो आपकी website की इंडेक्सिंग खतम हो जाएगी और सबसे जो इंपोर्टेंट चीज है जो आपको कोई नहीं बताता वह मैं बता रहा हूं अपनी वेबसाइट की बैकलिंकिंग सही करो ठीक है अपनी वेबसाइट पे बैकलिंग जो है वह बनाओ अच्छी वेबसाइट जो एथॉर्टी वा यहां से आपको मिलेगी क्योंकि होता क्या है अब क्या होगा जब यह अलग अलग छे वेबसाइट इस आर्टिकल को लिंक करेंगे तो गुगल को यह समझ में आएगा कि कुछ तो इस आर्टिकल में अथॉर्टी है और कुछ इस वेबसाइट में अथॉर्टी है तो वो क्या करेगा हमारी वेबसाइट पे ऐसे ही वैल्यूबल चीज को खोजने के लिए बार बार क्रॉल करेगा और हम जो भी चीज पब्लिस करेंगे उसे जल्दी से जल्दी इंडेक्स करेगा समझे तो जितनी ज्यादा ब जैन्मिन बैकलिंग बनाना मैं तो प्रिफर करूंगा कि गेस्ट पोस्ट पर ही जाओ गेस्ट पोस्ट से आपको एथॉर्टी बैकलिंग मिलेगी आपकी रैंकिंग आपका ट्राफिक और आपकी इंडेक्सिंग इस सब चीजे सॉल्ड हो जाएंगी ठीक है तीन मन्त के बा पॉलिसीज है उसके अगेस्ट होगी ठीक है तो उसका थोड़ा बहुत इशू होता है उसे आप अपडेट करके सही कर सकते हो और फिर आप अपने उस आर्टिकल को भी इंडेक्स करा सकते हो बाकि इसके लावा सच कंसोल पर जा करके आप अपना जो साइट मैप यहां पर स अपनी वेब साइट का डेली आगर के रिपोर्ट देखा करो कि आपका जो वैलिडेशन है वो सही हुआ कि नहीं कौन से आर्टिकल इंडेक्स नहीं हुए किसमें क्या है रार आ रहा है यह सब चीजे आप ध्यान से करो आपके आर्टिकल का इंडेक्सिंग इस्यू पूरी optimize पे जाओ ठीक है इसके बाद आपको मैं recommend करूँगा social signals इस पे जाओ इसके बाद intel linking तो आप करते ही होगे ठीक है मुझे पता है बस intel linking यह देख लो कि कौन सा article index है कौन सा article नहीं index है उसको देख करके करना ठीक है और back linking पे थोड़ा focus करो आपको इतनी चीज़े करने के बाद कोई नहीं रोख सकता indexing issue को solve करने में ओके तो मिलता हो next वीडियो में और ऐसे इंट्रेस्टिंग चीज़े और इंट्रेस्टिंग टॉपिक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो चीज़े बता ही उसे ध्यान से करना आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा ओके तो मिलता हो next वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई